Hey guys, what's up, कैसे हैं आप सब लोग? So here is an important announcement that is coming from CBSE। और CBSE ने क्लास ट्वेल्थ और क्लास टेंथ के डेट शीट जो है उसे अनाउंस कर दिया है रिसेंटली, अभी कुछ घंटों पहले ये अपडेट आई है CBSE के द्वारा। और यहाँ पे रीशेड्यूल्ड एग्जामिनेशंस की डेट दे दी गई है बाय CBSE। ये ट्वेल्थ क्लास की डेट शीट मैं आपको दिखा रहा हूँ। और एग्जाम्स की जो डेट है वो एक जुलाई से शुरू होकर के and they will continue till fifteenth of July. तो एक से पंद्रह जुलाई तक यहाँ पे एग्जाम्स कंडक्ट किए जाएंगे और डिफरेंट डेट्स के ऊपर आपके डिफरेंट एग्जामिनेशंस जो हैं वो यहाँ पे कंडक्ट कराए जाएंगे CBSE के द्वारा। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ जो देखने वाली है वो ये है कि important instructions to be followed strictly by the candidates while appearing in the examinations. किस तरीके के यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस इन्होंने फॉलो करने के लिए बोला है। तो पहला है all candidates will carry their own hand sanitizer in transparent bottle, sanitizer लेकर के सभी बच्चे जाएं। All candidates will cover their nose, mouth and nose with mask और क्लॉथ, मुंह पे रुमाल, मास्क, ये सब आपको लगाना है। All candidates will follow physical distance norms. अब फोर्थ पॉइंट बड़ा इंटरेस्टिंग है, parents. Parents will guide their ward और wards about precautions to be taken by them to avoid spread of COVID nineteen. तो यहाँ पे सभी जो जिम्मेदारी है वो स्कूल से ले ली गई, स्कूल वालों की कोई जिम्मेदारी नहीं है, प्रशासन की यानी एडमिनिस्ट्रेशन की यहाँ पे कोई जिम्मेदारी नहीं है, सरकार यानी गवर्नमेंट की यहाँ पे कोई जिम्मेदारी नहीं है। सभी जो जिम्मेदारी है वो किसकी डाल दी है? पेरेंट्स की। पेरेंट्स अपने आप देखें अपने बच्चों को किस तरीके से उन्हें कोविड नाइनटीन सिचुएशन से सुरक्षित रखना है। Parents will ensure, fifth point में वापस से पेरेंट्स आ गए, that their ward is not sick. अब ये भी पेरेंट्स को इंश्योर करना है, प्रशासन, सरकार, स्कूल सब जो है मतलब अपने हाथ उन्होंने खींच लिए, CBSE ने सब, सबका सब जो है पेरेंट्स के ऊपर यहाँ पे डाल दिया है। अब देखिए यहाँ पे बड़े ही मतलब मुझे खतरनाक चीज़ें होती हुई दिखाई दे रही हैं आने वाले दिनों में। अगर ये एग्जाम्स कंडक्ट हो जाते हैं और अगर होते हैं तो मैं भगवान से प्रार्थना करूंगा कि कोई इसमें प्रॉब्लम ना हो, कोई इसमें विघ्न ना आए। लेकिन इस सिचुएशन में आज की स्थितियों को देखते हुए जब इतने वाइड लेवल पे एग्जामिनेशंस कंडक्ट की जाएंगी by CBSE, I am still not able to understand how things are going to take place, how things are going to happen. मुझे अभी भी बहुत खतरा और डर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे सीधा-सीधा एक तरीके से सरकार के द्वारा एक क्लियर मैसेज यहाँ पे दिखाई देता, दे रहा है कि अब जो है आप लोग जनता जनार्दन, आप अपना ख्याल खुद रखना सीख जाइए, क्योंकि हमने तो है सारी की सारी जो जिम्मेदारी है वो पेरेंट्स पे डाल दी है, तो जनता पे डाल दी है सारी जिम्मेदारी। बच्चे जो है, जो देश का भविष्य है, उनका ख्याल, उनकी सोच, उनकी समझ, अब वो क्या करेंगे। देखिए जान है तो जहान है, मुझे ऐसा लगता है। और फिर मोदी जी ने बाद में आए तो उन्होंने कहा कि जान भी जहान भी, चीज़ें उन्होंने बदली।
तो दोनों चीज़ें साथ में करनी है। लेकिन यहाँ पे जो है इसे कुछ और अच्छा मैं यहाँ पे डिसीजन गवर्नमेंट के द्वारा सोच रहा था, बट यहाँ पे चीज़ें मुझे डिफ़िकल्ट होती हुई नज़र आ रही हैं। आज जो है 18 मई का दिन है और 18 मई को जब ये नोटिफिकेशन यहाँ पे आती है बाय सीबीएसई, लगभग डेढ़ महीना है, और जो स्थितियां हैं जब लॉकडाउन शुरू हुआ था लगभग 400 केसेस थे जब लॉकडाउन कंप्लीट लॉकडाउन किया गया था सरकार के द्वारा, और आज जब स्थिति इतनी भयानक होती जा रही है, नब्बे हज़ार से भी ऊपर हमारे जो टोटल नंबर ऑफ केसेस हैं भारत के अंदर वो हो चुके हैं। हालांकि एक्टिव जो केसेस का नंबर है वो कम है, रिकवरी रेट भी उसमें है इंक्लूडेड, तो रिकवर भी हो रहे हैं लोग, but still the you know disease it is spreading at a more faster, at a much more faster rate than it was spreading earlier. Daily we are seeing a expansion of around 4,000 cases, 4,000 numbers every day, they are increasing and rising. I don't know how things are going to happen in days to come, but still they have come out with this, uh, notification, this timetable, this schedule of examinations for class 12th and class 10th. Difficult things coming to see. Let's, let's see what happens, how things take place. All instructions issued while appearing in examination centers will be strictly adhered to by the candidates. तो candidates को सबका नियमों का पालन करना है। Candidates will follow all instructions given in the admit card. तो admit card में भी बहुत सारे instructions ये देकर के छापेंगे। During each examination, duration of each examination will be as given in the date sheet and admit card. Answer books will be distributed 10 बजे से दस सवा दस के बीच में आंसर बुक्स आपको डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगी। क्वेश्चन पेपर सवा दस बजे मिल जाएगा और उसके बाद सवा दस से दस बज के तीस मिनट तक यानी साढ़े दस बजे तक पंद्रह मिनट का आपको रीडिंग टाइम दिया जाएगा। उसके बाद साढ़े दस से आपका एग्जाम जो है वो स्टार्ट हो जाएगा, मतलब आपको समय दे दिया जाएगा लिखने के लिए। अब यहाँ पे टेंथ क्लास के जो एग्जाम है वो बाकी जगह तो हो गए थे सीबीएसई के, नॉर्थ ईस्ट और दिल्ली के अंदर जो चीज़ें दिक्कत में थी यहाँ पे जो बंद कर दिए गए थे एग्जाम्स, तो यहाँ पे उन्हें वापस से कंडक्ट कराया जाएगा एक तारीख से, और पंद्रह तारीख यहाँ पे भी डेट वापस से दी गई है, तो एक से पंद्रह, और ये सेम इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे पंद्रह बारह इंस्ट्रक्शंस जो पहले दिए गए थे, तो बारह इंस्ट्रक्शंस यहीं पर भी सेम बिल्कुल वैसे ही जैसे पिछले दिए हुए थे। सैनिटाइजर लेके आना है, मुंह पे मास्क लगाना है, सारा का सारा जिम्मेदारी जो है वो माता पिता की है। प्रशासन स्कूल, प्रशासन स्कूल, सीबीएसई और सरकार ये जो है ये अपना आराम से पेरेंट्स के ऊपर डाल करके और बिल्कुल निश्चिंत हो गए हैं। 18 मई आज के दिन ये नोटिफिकेशन दे दी गई है सीबीएसई के द्वारा। अब अगर ये एग्जाम्स कंडक्ट हो जाते हैं जैसा कि सरकार सोच रही है और जैसा कि सीबीएसई सोच रही है। और अगर इनमें से एक भी एग्जाम कंडक्ट हो जाता है और चीज़ें ठीक तरीके से निकल जाती हैं पैन इंडिया, कुछ एक आधा छोटी चीज़ें मुझे लगता है होनी हो जाएंगी क्योंकि दिक्कतें हैं चीज़ों में अभी और केसेस बढ़ रहे हैं। मैं उम्मीद तो यही करूँगा कि चीज़ें ठीक हो जाएं और पता नहीं सरकार क्या सोच रही है, क्या उनकी मंशा है, उन्होंने ये निकाला है अभी। तो अगर ये एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि आपके सीए के एग्ज़ाम्स अब और पोस्टपोन नहीं होने चाहिए, आगे स्थितियां देखी जाएंगी। केसेस का नंबर बढ़ रहा है, फिर भी सीबीएसई आज डेढ़ महीना पहले जो है एग्ज़ाम की डेट शीट के साथ अगर आ गया है तो इसका मतलब सरकार कहीं ना कहीं मन बना चुकी है अब एग्ज़ाम लेने का, और सभी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो पेरेंट्स के ऊपर यहाँ पे डाल दी गई है। बाकी प्रशासन, मैं वापस बोलूँगा, प्रशासन, सरकार और सीबीएसई और स्कूल्स, ये बिल्कुल अपने हाथ जो है फ्री करके खड़े हैं। सभी जो है अपना ख्याल खुद रखें और अपने हिसाब से रहें अब, क्योंकि वायरस तो जाने वाला है नहीं। डब्ल्यू एच ओ ऑलरेडी बोल चुका है कि वायरस के साथ जीना सीखना होगा। तो अगर यही न्यू नॉर्मल है तो मुझे चीज़ें थोड़ी डिफ़िकल्टी में होती हुई दिखाई दे रही हैं और अब एग्जामिनेशंस की डेट आ गई है। तो अब स्टूडेंट्स को, जो सीए स्टूडेंट्स है खासकर, उनको सीरियसली चीज़ों को लेना शुरू कर देना चाहिए, because it is high time now. और अगर एग्ज़ाम्स हो जाते हैं ये सीबीएसई के, तो फिर आगे सभी एग्ज़ाम्स जो है वो कंडक्ट करा लिए जाएंगे, क्योंकि हमारी जो सीए की एग्जामिनेशन है वो तो ट्वेंटी नाइन्थ जुलाई से है सर, तो ये तो पंद्रह जुलाई को ख़त्म हो जाएगा काम यहाँ पे, और ट्वेंटी नाइन्थ जुलाई से फिर चीज़ें हैं। और उसी बीच में हमारे सीएस की और सी सी एम ए जो हमारा एग्ज़ाम होता है कॉस्ट अकाउंटेंट वाला, सी ए ही बोलते हैं उसको भी, सी एम ए सी ए, तो उसके एग्ज़ाम्स भी यहाँ पे बीच में ही होंगे। इसके छः तारीख से इनके स्टार्ट होंगे, फिर आगे सी एम ए वालों के एग्ज़ाम्स हैं। तो चीज़ें हैं डिफ़िकल्ट हैं, पर सरकार की मंशा अभी तक कुछ क्लियरली समझ में आ नहीं रही है। वो क्या कहना चाहते हैं, कैसे करना चाहते हैं, किस तरीके से चीज़ें कंडक्ट होंगी। Let us see, let us hope for the best. पर यहाँ पे जो है डर लगता हुआ, मुझे तो बहुत डर लग रहा है स्टूडेंट्स की सिचुएशन को लेकर के, but I hope that things go better, चीज़ें ठीक हों, यही हम uh, सोच सकते हैं। बाकी एक रैशनल बीइंग आज की डेट में अगर जिस तरीके से केसेस बढ़ रहे हैं तो things are not easy, things are not good. यही मुझे आपसे बातचीत करनी थी। Have an awesome day, enjoy, thank you so much, thanks for watching.